Hello everyone, आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे थंडरस्टॉर्म और Tornado के बारे में wind storm and cyclone chapter में से। तो इस वीडियो को एंड तक जरूर देखें। Hello friends, welcome to my channel digital e school. Let's start. तो हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले थंडरस्टॉर्म। थंडरस्टॉर्म क्या होता है? A storm with lightning and thunder is called thunderstorm. और स्टॉर्म किसे बोलते हैं? जब बहुत खराब वेदर होता है, बहुत तेज तेज बारिश हो रही होती है, बिजली चमक रही होती है, बहुत तेज हवाएं चल रही होती है, उसे हम बोलते हैं स्टॉर्म। तो जब स्टॉर्म के साथ क्या है, मतलब बारिश भी हो रही है, बहुत तेज हवाएं भी चल रही है और साथ में लाइटनिंग भी हो रही है। लाइटनिंग मतलब बिजली कड़क रही है और थंडर मतलब आपको बा, बादल गरजने की आवाज़ भी आ रही है, तो उसे हम क्या बोलते हैं? थंडरस्टॉर्म। तो जब बिजली कड़कती है और साउंड आता है तो उसे हम क्या बोलते हैं? थंडरस्टॉर्म। अब थंडरस्टॉर्म कहाँ पे डेवलप होते हैं? थंडरस्टॉर्म जो है नॉर्मली डेवलप होते हैं हॉट और ह्यूमिड प्लेसेस पे। Thunderstorm develop in hot and humid tropical areas like India very frequently. तो थंडरस्टॉर्म जो है नॉर्मली कहाँ पे डेवलप होते हैं? हॉट एंड ह्यूमिड प्लेसेस पे। इंडिया में जो है फ्रिक्वेंटली जो है थंडरस्टॉर्म, सब आप सबने थंडरस्टॉर्म देखे होंगे, बिजली कड़कने की आवाज़ आती है, बिजली चमकती है, बादल गरजने की आवाज़ आती है। तो ये नॉर्मली जो है सब सारे इंडियंस ने जो है थंडरस्टॉर्म देखे होंगे। तो यह ये कहाँ पे डेवलप होते हैं? हॉट एंड ह्यूमिड प्लेसेस पे। तो इंडिया का क्लाइमेट कैसा होता है? Hot and humid. तो अब यहाँ पे होता क्या है कि अब हॉट है तो मतलब क्या हुआ कि सन की रेज क्या है, डायरेक्ट पड़ती है। अब सन की रेज जो है डायरेक्ट पड़ती है तो उसकी वजह से क्या होता है कि सरफेस जो होता है वो गर्म हो जाता है, वो हॉट हो जाता है। अब सरफेस है अगर वो हॉट हो गया है तो उसके आसपास की एयर जो होगी वो भी वार्म हो जाएगी, वो भी गर्म हो जाएगी। तो जब एयर गर्म हो जाती है, वार्म हो जाती है, तो वो क्या है, एक्सपैंड कर जाती है, वो लाइट हो जाती है और वो राइज कर जाती है। लेकिन एटमॉस्फेयर में क्या है, वाटर वेपर भी प्रेजेंट है, क्योंकि वहाँ का क्लाइमेट कैसा है, हॉट और ह्यूमिड, मतलब ह्यूमिड मतलब वहाँ पे मॉइस्चर भी है, तो वाटर वेपर भी प्रेजेंट है। तो वो वाटर वेपर भी जो है वार्म एयर के साथ राइज करना शुरू कर देता है। Sun heats the surface and the hot surface will warm the air present there and warm air rises up with water vapor. जो वार्म एयर है वो राइज करने लग जाएगी और साथ साथ वाटर वेपर जो है वो भी राइज करना शुरू कर देगा। और ये राइज करते करते एक सर्टेन पॉइंट पे जाने के बाद क्या होगा कि टेम्परेचर जो है सडनली डाउन हो जाता है। तो जो एयर होती है वो तो रिलीज हो जाती है एटमॉस्फेयर में, तो और लेकिन जो वाटर वेपर होता है वो कॉन्डेंस करके क्या बन जाता है, cloud. At certain level water vapour present in rising air gets cool and condense to form a cloud. तो सर्टेन लेवल पे पहुंचने के बाद क्या होता है, वहाँ पे टेम्परेचर सडनली डाउन हो जाता है, मतलब बिल्कुल ठंडा हो जाता है। तो जो एयर है वो तो रिलीज हो जाती है, लेकिन जो वाटर वेपर होता है वो कॉन्डेंस करके क्या बन जाता है, वो मतलब ठंडा हो जाता है, कॉन्डेंस करके क्या बन जाता है, क्लाउड। तो अब जो वाटर वेपर जो है क्लाउड बन गया है, तो उसमें जो होता है कुछ वाटर सॉरी वाटर वेपर होते हैं वो तो कुछ तो बन जाते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स और कुछ बन जाते हैं आइस पार्टिकल्स। उसके बाद जो है रेन होना शुरू हो जाती है।
तो जब वो वाटर वेपर जब ऊपर गया था, टेम्परेचर डाउन हुआ तो वो कूल हो गया। कूल होने के बाद वो क्या बन गया? क्लाउड। उस क्लाउड में जो होता है वाटर वेपर जो होता है वो कुछ वाटर वेपर जो है वो बन जाते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स और कुछ बन जाते हैं आइस पार्टिकल्स। उसके बाद जो है बहुत तेज से रेन होने शुरू हो जाती है, आइस पार्टिकल जो होते हैं वो भी गिरना शुरू हो जाते हैं नीचे और वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं वो भी गिरना लग जाते हैं, मतलब हेल और रेन जिसे हम बोलते हैं कि बारिश के साथ साथ ओले भी गिरते हैं। Some of water vapor of cloud form water droplets and some turn into ice particles and fall down as rain or hail. तो जो कुछ वाटर ड्रॉपलेट्स होते हैं, सॉरी वाटर वेपर जो होता है जब कंडेंस करके क्लाउड बन जाता है तो उसमें कुछ जो है कन्वर्ट हो जाते हैं वाटर ड्रॉपलेट्स में और कुछ कन्वर्ट हो जाते हैं आइस पार्टिकल्स में, क्योंकि इतना ज़्यादा ठंडा होता है वहाँ पे टेम्परेचर, तो कुछ तो आइस पार्टिकल्स बन जाते हैं। उसके बाद जो है बारिश होना शुरू हो जाती है तो वाटर ड्रॉपलेट्स गिरते हैं और साथ साथ आइस पार्टिकल्स भी नीचे गिरते हैं। लेकिन अभी भी जो सरफेस है वो अभी भी गर्म है, सरफेस जो है अभी भी गर्म है, तो अगर सरफेस अगर गर्म होगा, हॉट होगा, तो वहाँ की जो एयर होगी वो भी वार्म होती रहेगी और एयर जब वार्म होगी तो वो लाइट होगी और वो राइज करेगी। तो वार्म एयर जो है वो राइज कर रही है और साथ में वाटर वेपर जो प्रेजेंट एटमॉस्फेयर में वो भी राइज कर रहा है। तो एक तरफ से जो है वार्म एयर और वाटर वेपर जो है राइज कर रहा है और दूसरी साइड से जो है बारिश हो रही है, वाटर ड्रॉपलेट्स गिर रहे हैं, आइस पार्टिकल्स गिर रहे हैं। तो ये जो स्विफ्ट मूवमेंट होती है ना, उसकी वजह से लाइटनिंग और साउंड प्रोड्यूस होता है। The swift movement of the falling water droplets and ice particles along with the rising air creates lightning and sound. तो एक तरफ से तो बारिश हो रही है, मतलब एक तरफ से तो बारिश हो रही है, वाटर ड्रॉपलेट्स गिर रहे हैं और वो आइस पार्टिकल्स गिर रहे हैं, और दूसरी साइड से क्या है कि सरफेस अभी भी गर्म है, तो वार्म एयर वहाँ पे एयर जो है वो गर्म होती जा रही है और गर्म एयर जो है वो राइज करती जा रही है। तो वार्म एयर राइज कर रही है, साथ में वाटर जो वेपर प्रेजेंट है एटमॉस्फेयर में वो भी राइज कर रहा है, और दूसरी साइड पे जो है बारिश हो रही है, बहुत तेज से वाटर ड्रॉपलेट्स गिर रहे हैं, आइस पार्टिकल्स गिर रहे हैं। तो जो स्विफ्ट मूवमेंट होती है उसकी वजह से जो है लाइटनिंग और साउंड प्रोड्यूस होता है, तो उसकी वजह से प्रोड्यूस होता है थंडरस्टॉर्म।
तो थंडरस्टॉर्म क्या होता है हमने देख लिया। अब आगे हम देखते हैं कि हमें क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए थंडरस्टॉर्म के टाइम पे। Next is precaution to be taken during thunderstorm. Thunderstorm के टाइम पे क्या क्या प्रिकॉशन लेने चाहिए? We should not take shelter under isolated and on tall tree. हमें किसी भी टॉल ट्री के अंडर जो है शेल्टर नहीं लेना चाहिए क्योंकि बिजली गिरने के चांसेस बहुत ज़्यादा होते हैं। If you are in forest take shelter under small tree, do not lie on the ground. अगर आप फॉरेस्ट के अंदर है तो किसी स्मॉल ट्री के अंदर शेल्टर ले लीजिए, ग्राउंड पे जो है लेटे नहीं। We should not take shelter under an umbrella with a metallic rod. अगर थंडरस्टॉर्म आ रहा है तो ऐसा अम्ब्रेला मत यूज़ करें जिसकी मेटेलिक रॉड हो, क्योंकि मेटेलिक क्या है, गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, तो इस तरह के अम्ब्रेले का यूज़ मत करें। We should not sit near the window, window के पास ना बैठें। Open garages, storage sheds, metal sheds जो है बिल्कुल भी सेफ नहीं होते हैं शेल्टर लेने के लिए ड्यूरिंग थंडरस्टॉर्म, इसको अवॉइड करें। A car or a bus is safe place to take shelter. Car या बस के अंदर आप बैठ जाइए अगर थंडरस्टॉर्म आ रहा है, बिल्कुल सेफ होता है। If you are in water get out and go inside a building. अगर आप पानी के अंदर हैं, स्विम कर रहे हैं और थंडरस्टॉर्म आ रहा है तो आप बाहर निकल जाएं और किसी बिल्डिंग के अंदर चले जाएं। तो ये हो गया थंडरस्टॉर्म के बारे में। आगे हम स्टडी करते हैं Tornado के बारे में।
Next is tornado. Tornado क्या होते हैं? A tornado is a violent storm, looks like a dark funnel shaped cloud that reaches from the sky to the ground. तो tornado क्या होता है? ये भी स्टॉर्म की तरह होता है, बिल्कुल डार्क फनल शेप। फनल आपने देखी होगी अपनी लेबोरेटरीज में, फनल कैसे बोलते हैं, बिल्कुल फनल की शेप पे क्या होता है, क्लाउड होता है जो स्काई से जो है ग्राउंड तक आता है। फनल की शेप में क्या होता है, बिल्कुल डार्क, बिल्कुल डार्क सा क्लाउड होता है जो स्काई से कहाँ पे आता है, ग्राउंड की तरफ। Most of the tornadoes are weak. तो नॉर्मली जो टोर्नेडोज होते हैं वो वीक होते हैं, मतलब इतने स्ट्रॉन्ग नहीं होते हैं, तो वीक होते हैं। लेकिन अगर कोई वॉलेंट वॉलेंट स्टॉर्म मतलब tornado भी आ जाए तो जो है वो स्पीड कितनी ट्रेवल कर सकता है, three hundred kilometre per hour की स्पीड जो है ट्रेवल कर सकता है। A violent tornado can travel at a speed of about three hundred kilometre per hour. Normally जो होते हैं, मोस्टली जो होते हैं वो सारे वीक होते हैं, लेकिन कभी कभी जो है वॉयलेंट मतलब स्ट्रॉन्ग भी आ सकता है। ज़रूरी नहीं है कि सारे वीक हो, मतलब नॉर्मली जो है वीक ही होते हैं। टोर्नेडोज में फॉर्म विद इन Cyclones. अब Cyclones के बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो Cyclones के अंदर भी टोर्नेडो जो है वो डेवलप हो सकते हैं। Diameter of a tornado can be as small as a meter and as large as kilometer और इवन वाइडर। तो नॉर्मली मैंने क्या बोला कि tornado जो होते हैं वो वीक होते हैं, तो इसलिए इनका डायमीटर जो है बहुत छोटा सा होता है मीटर की तरह, लेकिन कभी कभी वॉलेट भी हो सकते हैं, तो किलोमीटर जितना डायमीटर भी एक्सटेंड कर सकते हैं या फिर उससे बड़ा भी हो सकता है। Due to low pressure the funnel of tornado sucks dust, debris and everything near it to the base and throws them to out the near the top. अब ये टोर्नेडोज डेवलप कैसे होते हैं? तो जब टोर्नेडोज आने वाले होते हैं तो क्या होता है, स्काई में ना बिल्कुल क्लाउड से थंडर क्लाउड्स आ जाते हैं, बिल्कुल डार्क से, मतलब बिल्कुल वो जहाँ पे tornado आने वाला है वो एरिया जो होता है बिल्कुल डार्क हो जाता है, डेंस हो जाता है। उसके बाद जो होती है वो winds होती है, बहुत स्ट्रॉन्ग winds होती हैं, वो क्या है फनल की शेप में घूमना शुरू कर देती हैं। तो जो स्ट्रॉन्ग winds होती हैं वो फनल की शेप में जो है घूमना शुरू कर देती हैं। तो इस तरह से जो है बिल्कुल डार्क सा फनल की शेप में क्लाउड बन जाता है जो स्काई से जो है ग्राउंड की तरफ टच करता है। तो अब यहाँ पे क्या है, बाहर की साइड के मतलब फनल की शेप में क्या स्ट्रॉन्ग winds, बिल्कुल डार्क सी स्ट्रॉन्ग विंड जो है घूम रही है, तो अंदर क्या होता है लो प्रेशर होता है। तो अंदर क्या होता है, प्रेशर बिल्कुल लो होता है। तो लो प्रेशर जो होता है फनल के अंदर वो क्या करता है कि जितना भी मतलब वो अब जैसे tornado चल रहा है, अब स्काई से लेके वो ग्राउंड को टच कर रहा है, तो जितना भी डस्ट होता है या डेब्रिस जो भी सामान होता है सबको क्या कर लेता है, वो सक कर लेता है बेस से, बेस से सक कर लेता है और ऊपर ले जाके टॉप पे जाने के बाद उसको बाहर की तरफ फेंक देता है। इसकी वजह से जो बहुत डिस्ट्रक्शन होता है। इवन लोगों को भी अगर वॉलेंट tornado आ रहा है तो वो तो लोगों को भी सक कर लेता है और ऊपर से फेंक देता है। तो ह्यूमन लॉस भी होता है, बहुत सारा बाकी चीज़ों का भी बहुत सारा लॉस हो जाता है। तो इस तरह से होते हैं tornadoes. In India tornadoes are not very frequent, मतलब इंडिया में तो tornado जो है आते ही हैं, नॉर्मली जो है बाहर की कंट्रीज में भी आ जाते हैं। तो इंडिया में तो इतने फ्रिक्वेंट है नहीं, मतलब फ्रिक्वेंट क्या मतलब आते ही नहीं है नॉर्मली। अब टोर्नेडोज क्या होते हैं देख लिया, अब आगे हम देखते हैं कि हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेनी चाहिए।
Destruction caused by tornadoes. अब tornado से क्या क्या डिस्ट्रक्शन होती हैं? Tornado uproot trees, electric poles and telephone poles and disrupting power supply and telecommunication. तो जो tornadoes होते हैं वो क्या करता है कि ट्रीज को उखाड़ देता है, इलेक्ट्रिक पोल्स को उखाड़ देता है, टेलीफोन पोल जो होते हैं सबको उखाड़ देता है। तो उसकी वजह से क्या होता है, पावर सप्लाई और टेलीकम्युनिकेशन पे सारे डिस्टर्ब हो जाते हैं, क्योंकि पोल्स को ही उखाड़ देता है। तो जिस एरिया में आता है वहाँ पे क्या होता है कि टेलीकम्युनिकेशन, इंटरनेट, सब कुछ सबका क्या हो जाता है, पावर सप्लाई सब बंद हो जाते हैं। It lifts the people and vehicles off the ground and hurls them hundreds of meters away. This lead to death of people and damage to vehicles. अब मैंने आपको बताया था कि tornado के अंदर मतलब फनल होता है, बिल्कुल फनल शेप में होता है, तो अंदर क्या होता है, लो प्रेशर होता है। तो ये भी लो प्रेशर होता है, तो उसकी वजह से क्या करता है कि जितना भी चीजें इसके पास में आती है, जहां जहां tornado जा रहा है, तो जो भी चीजें इसके पास आती है वो सबको क्या करता है, सक कर लेता है। तो ये व्हीकल्स को, जब जितना भी वहाँ पे फर्नीचर, गन जो भी है, जहाँ तक लोगों को भी सक कर लेता है और उसके ऊपर ले जाने और सक करके उसको ऊपर ले जाके इतनी दूर से फेंक देता है, क्योंकि इतनी स्ट्रॉन्ग winds होती हैं तो ये बहुत दूर तक उनको फेंक देता है। तो जिसकी वजह से क्या है कि बहुत लोगों की जान चली जाती है, व्हीकल्स डैमेज हो जाते हैं, लोगों के फर्नीचर डैमेज हो जाते हैं, बिल्डिंग्स तक डैमेज हो जाती हैं, बहुत नुकसान होता है, ह्यूमन लॉस भी बहुत ज़्यादा होता है। It causes extensive damage to buildings. तो जब यहाँ पे ह्यूमन लॉस हो रहा है, व्हीकल्स डैमेज हो रही हैं, तो ये बिल्डिंग्स को भी बहुत ज़्यादा नुकसान होता है। तो ये तो थे डिस्ट्रक्शन क्या क्या कॉज होती है tornado से। अब आगे देखते हैं कि हमें क्या क्या प्रिकॉशंस लेने चाहिए। Last is protection from a tornado. अब tornado से हम कैसे प्रोटेक्शन ले सकते हैं? Take a shelter in a room deep inside or underground having no windows. तो जब tornado आ रहा हो तो आप क्या करें कि किसी रूम, मतलब बहुत अंदर जाके कहीं पे रूम पे आप अंडरग्राउंड में अगर वो रूम हो जहाँ पे विंडोज ना हो वहाँ पे जाके शेल्टर ले लीजिए। It is better to shut the windows and take a shelter under a table, work bench where debris can not reach. लेकिन अगर आपके यहाँ पे कोई ऐसा कोई अंडरग्राउंड रूम नहीं है, विंडोज है, तो आप क्या करें, विंडोज को शट करके किसी टेबल, स्ट्रॉन्ग टेबल के अंदर जाके बैठ जाइए। मतलब कोई वर्क बेंच है या कोई स्ट्रॉन्ग टेबल है उसके नीचे जाके बैठ जाइए, जहाँ पे क्या है जो डेब्रिस है वो आपको रीच ना कर सके। Bow down on knees protecting head and neck using arms. तो आप क्या करें, बो डाउन कर लीजिए, मतलब आपने क्या करें, अपने हेड को ऐसे नीज पे वो दबा के ना, नेक को यूजिंग आर्म्स को दबा के बो डाउन करके बैठ जाइए अगर टोर्नेडोस आ रहे हैं। बस यही एक प्रोटेक्शन है जो आप tornado के टाइम पे ले सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा कंप्लीट हो गया। तो अगर आपको कोई भी डाउट हो थंडरस्टॉर्म या tornado में तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं।
अगर आपको साइंस और मैथ्स के रिलेटेड वीडियोस देखनी हो तो आप मेरे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। और अगर आपने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आए तो अपनी फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। Thank you.